यहां बठान पर बैटे रहते हैं श्रीप घड़ बचा है और मांकी सारा डुबा हुआ है तो अभी बढ़ रहा है रात में भी बढ़ा है अभी भी बढ़ रहा है तो जन परतनी दी आये मिलने के अध्यार का महल बहुत खत्रा से बाहर जा रहा है अच्छा देखिए रहे हैं यह मसकार स्वागत है आपका मैं हूँ अभिनास भात आप देख रहे हैं बी एन पी नियूस लगातार पिछले दो दिनों से जिस प्रकार से मुझे फोन कॉल्स आ रहे हैं दियारा छेत्र के लोगों के दोरा फोन कॉल्स आ रहे हैं उन तमाम गरीबों के जो यह फोन करके क कह रहें कि भईया ऐसा है कि पिछले दो दिनों में जिस तरह से गंगा जी का पानी बढ़ा है ऐसा लग रहा है कि अगर सरकार प्रसासन या आप यूं कहिए कि जो जन प्रतिनिदी हैं अगर कोई भी लोग जागरुपता पुर्वक संग्यान नहीं ले हमारा तब कुछी कम दिनों के बाद हम लोगों का घर दूब जाएगा तो हमने कहा क्या सुबह का मोसम ठंधा है पीछे गंगा जी बैह रही है गवाले लोग हमारे साथ हैं तो क्यों ना हम इनके बीच चले जाए इनसे एक बार जड़ा पूछें कौन सा बिधानसभा छेत्र है बिधानसभा ब और कल तक मुझे रेशियम गंगा जी है जो दूब जाएगा घर हो तो जाएगा तो जाएगा तो आप बनेक भीतर ने जाएंगे आने तो बखिये यहां कि उस बचाही नहीं चारा उड़ा जो भी था माल जाल के सब खतम हो गया है यहां पतान पर बैठे रहाते हैं श्री गड़ बचा है और मां की सारा दुबा हुआ है तो यहां मतलब हमको लगता है बहुत ध्यानक रूप से बढ़ रहा है कल से आज तक में लंसम बित्ता से उपर पानी बढ़ गया कल से पहले था उदर अब आगे आई इदर अभी बढ़िये रहा रात में भी बढ़ा है अभ राजकुमार जी है राजकुमार जी है कई वीडियो वहां तक पहुंच जाएगा देखें विदायक जी थोड़ा मिल लिजेगा इनसे और भी हमारे साथ लोग है यहां बाबा है हमारे साथ बैठे हुए थे इंसे कुछ डिसकस हो रहा था जातिकत जनगनना को लेकर डिसकस समझिये जो लोग पुराने हैं हमारे बीच हैं तो लोग इनसे जों को बहतर समझते बाढ का कैसा महल है यहां यहां महल क्शेत्रे भंस यहां किसानी करते हैं आप जीस तरह से पानी बढ़ रहा है अगर सब कुछ चला आएगा भर में पानी रूज ज़ागा यहां से चल जाएंगे अपना समय काटेगे और क्या करेंगे पानी घटेगा थिर वापस पान घटेगा तब तो आएंगे को जाइंगा को इन ला एक सपा कोई नहीं sub है और कज्डनों सरह कोई नहीं नहीं कोई नेता हुता कई नहीं अब कोई मैं बता ये ऐसी वेवस्था है कि मतलब लोग घर से निकल कर आ नहीं रहें अपनी जनक्ता तक पता है यह सब भी लोग वोटर ही जब समय आता है वोट का तो लोग कंबल से लेकर चादर से लेकर साडी तक बात दीन यहां मैं लिए जो सुतने बैठने नहीं देते ह बताइए चुनाओं में रात के 10 विए तक जन प्रतनिदी खरे रहते हैं और जब आज बाड का महौल है तो दिन के 10 वजे भी मिलने नहीं आते हैं दुर्भाग्या है यह हमारे देश का हमारा राजनितिक जो कल्चर है हमारे देश का उसका दुर्भाग है आईए हमारे साथ एक और बंदुएं क्या नम है आपका कुंदन क्मार कुंदन जी क्या लगता है डूब जाएगा घर या सरा किसमें कोई सक भी नहीं है अधर विट लेने वाला ने इससे बढ़ियां ये था हमारे विदायक पहले गोगों सिंघ अच्छा घर में आते थे देख ए ठे ठीक्य साने विदायक को मिस कर रहा है आप लोग जी सर नहीं है कि आप उनको भोट नहीं दिये तू आपका ख्याल नहीं रखते हैं उनका दाइट बनता है कि जितने लोग हैं उनके उनके में जितने लोग हैं तो सब का ध्यान रखना होगा तो मैं यहां आया हुआ था आपको एक बार फिर से नजारा दिखा तो थोड़ा पीछे दिखाईए यह जो आप हर्याली देख रहे हैं यह खेत मैं पिछले चार दिन पहले यहां आया था और इस खेत तक पानी नहीं आया जैँ भी गया था यहां पिछले दो दिनों में जिस तरह से पानी पूरा बढ़ गया कुछ-कुछ घर हैं जिनमें पानी आ भी चुका है आप यह मानगी चलिये जो किनारे पे गाउं हैसे चितना और गाउं हो गया यहां यूं कहली जो जो पुरवारी-टॉला का जो पूर सब किनारे पर हैं तमाम गाहों में और तमाम घरों में पानी चला गया है। किसानी से जुड़े हुए लोग रहते हैं मतलब आप समझी सकते हैं किसानी से हैं तो रहते होंगे तो गाएमाल यह अपने पास रखते हैं तो ये समाम चरह की चीजे तो सब कुछ जो दिक्कत में है आक लोग क्या चाहते हैं चाहते हैं हम लोग चाहते हैं काय माल जानबर जो भी ढूंक्ति ईंच कि जूड़ी तो मटियानी विदान सभाद सब्सक्राइब गनिमत है कि हमारा न्यूज चैनल बेगु सराई में चल रहा है तमाम तरह के जन परतिनी धी जुड़े हुए हैं मटियानी विधान सभा के जो जन परतिनी धी हैं उनसे भी मेरा निवेदन है और जिला परसासन जो है जिला पताधिकारी जो है डियम साहब जो है उन तमाम लोगों से भी मेरा निवेदन है कि देखिए बाढ़ का माहल बहुत गंभीर हो गया है बेगु सराई में तो इस चीज को लेकर थोरा सा जागरूख होना परेगा आपको भी और जनता को भी जागरूख करना परेगा क्योंकि जब तक आप जनता के बीच नहीं आएंगे जब तक आप जनता को कुछ नहीं बताएंगे तो जनता जो है न सर वो मतलब जो आदमी एक कंबल चादर पे भोड़ दे देता है तो समझ रहना मुसीबत आती होगी तो व्यक्ति कितना छट पटा रहा होगा तो आप लगातार बने रही है बीन पी न्यूज के साथ मैं हूँ अबिनास भर फेसे हाजिर होंगा आपकी सिवा मैं नवस्कार